दोस्तों सब्सक्राइब करें और इस बैल आइकन को दबाएं और पाएं वीडियो सबसे पहले बिहार में आये दीन बदमासों के बीच पुलीस प्रेसासन का खौफ खत्म हो चुका है इतना ही नहीं नवादाजिले के बारसली गंज में इन दीनों गुंडों का आतंक चल रहा है आये दीन बारसली गंज में चोड़ी साइवर क्राइम डकैती मर्डर मारपीट अबैद सराव का अड़ा बन चुका है हद तो यह हो गया कि आज सुवा सुवा बारसली गंज बस स्टैंड में कप्तान बस के मालिक विने सिंग के साथ जम कर मारपीट किया गया इतना ही नहीं जब अपने पिता को छुडाने के लिए उनका पुत्र राहुल को मार गया तो उसे भी बदमासों ने मारपीट कर घायल कर दिया गटना के संबन में कप्तान बस के मालिक विने सिंग ने कहा कि कल साम में कुछ समाजिक तत्रों के साथ मुझे धम के मिले थी धम के मिलने के बाद मैंने इसके लिखित सिकायत वारसली गंज थाना को दिया था और आज सुबर जब बस अस्टेंड बारसली गंज अपने बस को छोड़ने के लिए पहुचा तो कुछ समाजिक तत्वों के गवारा मुझ पर जानले वा हमला किया गया जिससे मेरा पैर टूट गया है इस मारपीट के विरोध में बारसली गंज ने सड़क में जाम कर दिया गया जाम के कारण बारसली गंज से नवादा बिहार सरेफो और पठना जाने वाले यात्रियों को काफो कतिनायों का सामना करना पड़ा दरसल हम आपको बताते चले कि जिस जगा पर मारपीट ही है वहाँ से ठाना की दूरी महज कुछी मीटर पर इधर इस संबल में बारसली गंज स्थाना द्यक्स ने बताया कि उन्हें इस मारपीट की गटना के बारे में कोई जानकारी नहीं और नहीं हमारे हाँ कि सुपरकार का कॉंपेल दिया गया